इस वीडियो में बताया गया है कि कैसे आप एक बार में अपने हाथों, पैरों की जो गंदगी होती है, जो हमारे नाखून बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, भद्दे लगते हैं देखने में, उसको आप कैसे क्लीन कर सकते हैं, अपने स्किन को बहुत ज़्यादा कैसे खूबसूरत कर सकते हैं। आपको क्या करना है ना कि आपको लेना है कटा हुआ नींबू और इसमें आपको सबसे पहले डालना है वो है कॉलगेट। इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है ना दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग तरीके से वर्क करता है और हमारे स्किन की जो कालापन और जो टैनिंग होती है, जो हमारी स्किन जो भद्दी लगने लगती है ना, उसको ये क्लीन करता है, निखारता है और साफ़ कर देता है। तो एक बहुत अच्छा क्लींजर है। उसके बाद मैंने इसमें शुगर डाला था, यानी कि चीनी। एक बहुत अच्छा स्क्रब का काम करेगा आपकी स्किन पे, जो भी डेड स्किन सेल है वो बाहर निकल जाएगी और आपकी स्किन जो है वो अंदर तक साफ़ हो जाएगी। तो इस तरह से इन सबको आपको अपने स्किन पे लगाना, नाखूनों को क्लीन करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हमारे जो नाखून है ना कई बार इग्नोर हो के और बहुत ज़्यादा भद्दे लगने लगते हैं। तो मार्केट में बहुत सारे महंगे महंगे ट्रीटमेंट होते हैं, बहुत पैसा लगा के आप pedicure मैनिक्योर कर सकते हैं, लेकिन ये छोटे छोटे जो ट्रिक होते हैं, टिप्स होते हैं, जो घर पर हम बहुत ही आसानी से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल अगर करते रहेंगे ना तो स्किन आपकी हमेशा क्लीन रहेगी, साफ़ रहेगी। तो ये देखिए इस तरह से आपको तीन से चार मिनट के लिए अपने स्किन को क्लीन करना है। उसके बाद आप अपने स्किन को ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है ना कि आपको लेना है खाली बाउल और इसमें आपको लेना है लगभग एक बड़ा चम्मच बेसन। एक बहुत अच्छा skin whitening एजेंट होता है ये, जो हमारे स्किन को बहुत अच्छे से पैम्पर करता है, हमारे स्किन को निखारता है और हमारे स्किन में जो है ना एक बहुत अच्छा ग्लो लाता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर वीडियो थोड़ी सी भी काम लायक लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अब मैंने यहाँ पे ऐड किया है रॉ मिल्क, यानी कि कच्चा दूध। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा ना कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा अगर आपकी स्किन ड्राई रहती है तो। नहीं तो आपको इन दोनों को मिलाकर अपने स्किन पे इस तरह से लगा लेना है और पंद्रह मिनट के लिए छोड़ना है। उसके बाद आप इसे वॉश कर लीजिए। वीक में कम से कम दो बार इसका इस्तेमाल ज़रूर।